हम इस वक्त कलियर विधानसभा में आए आए हुए हैं, जहां पर विधायक Furqan Ahmed ji door to door प्रचार कर रहे हैं। किस तरह का समर्थन मिल रहा है, इनसे बात करते हैं। विधायक जी, किस तरह से समर्थन मिल रहा है इस बार चुनाव?
हमें बहुत अच्छा लोगों का प्यार मिल रहा है, क्योंकि जिस तरह हमने दस साल अपने जनता की, अपने विधानसभा में विकास किया, लोगों की सेवा की, आज हर वर्ग, हर जात बिरादरी से ऊपर उठकर हर बिरादरी का, हर हमारे साथियों का, बुजुर्गों का, नौजवान साथियों का, माँ और बहनों का बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है और इंशाअल्लाह पहले से भी ज़्यादा जीत होगी, क्योंकि जो बीजेपी ने झूठे वादे किए थे वे वादे सब झूठ निकले। जब 2017 में चुनाव हो रहे थे, बीजेपी ने वादे किए थे कि हमारी सरकार बनाओ, हम हम महंगाई कम करेंगे। आज महंगाई चरम सीमा पर है। गैस सिलेंडर ले लो, डीजल पेट्रोल ले लो, देसी तेल, कोई भी चीज़ हो, सब आसमान, सबके रेट आसमान छू रहे हैं।
जिस तरह के कोरोना चल रहा है, कोरोना को लेकर प्रचार रैलियां नहीं कर सकते, कितनी दिक्कत आ रही है प्रचार में आप?
नहीं, जो भी देखो, जो भी निर्वाचन आयोग का आदेश होगा वो हमें मान्य होगा, क्योंकि उन्होंने ये कहा कि कोई बड़ी रैली, रैली नहीं होने की, सिर्फ उस पर रोक लगाई हुई है। हम डोर टू डोर जाकर हर गांव में प्रचार कर रहे हैं, लोगों को समझा रहे हैं और जनता खुद समझ रही है कि, कि बीजेपी फेल हो चुकी, बीजेपी ने सब वादे झूठ निकले। आज हर वर्ग परेशान है, चाहे व्यापारी हो, किसान हो, मजदूर हो, सरकारी मशीनरी तक के कर्मचारी क्यों ना हो, आज सब परेशान है। सबने मन बना चुका है कि हम आने वाले दो हज़ार बारह बाईस का जो चुनाव होगा, आने वाली चौदह फरवरी को जब वोट पड़ेंगे, हम कांग्रेस के पक्ष में वोट डालेंगे और यहाँ पर कांग्रेस की सरकार बनाएंगे।
डोर टू डोर जा रहे हैं, इस बार पहली बार ऐसा हुआ है, कुछ नया सीखने को मिल रहा है?
नहीं, मानो पहले रैलियाँ होती थी, डोर टू डोर तो हम पहले भी गए, क्योंकि रैलियाँ भी होती थी, हम हर हर परिवार के घर पर भी जाते थे। अब के अभी रैलियाँ बंद हैं, तो इसलिए हम घर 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 टू घर जा रहे हैं, लोगों का बहुत अच्छा प्यार मिल रहा है।
बीजेपी ने सभी सीटों पर, लगभग उनसठ सीटों पर अपने प्रत्याशी उतार दिए हैं, कलियर पर अभी तक नहीं उतारा है, क्या कहेंगे?
अब वो तो उनका बीजेपी का अपना मसला है, वो, वो किसी को भी प्रत्याशी बनाए, क्योंकि हमें तो मालूम है कि बीजेपी का कैंडिडेट आना है। हम तो अपना प्रचार कर रहे हैं, अपने लोगों को समझा रहे हैं, तो जो भी कैंडिडेट होगा, कोई भी आओ, हमें तो आज बीजेपी से सख्त जनता खिलाफ है।
आखिरी सवाल, क्या विधायक जी इस बार हैट्रिक लगाने जा रहे हैं?
हाँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला को मंजूर हुआ और हमारे हमारे बुजुर्गों का, नौजवान साथियों का, माँ और बहनों का सबका प्यार मिला तो इंशाअल्लाह ज़रूर हैट्रिक लगेगी और भारी मतों से हमारी जीत होगी।
धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ कलियर के विधायक फुरकान अहमद जी, जिनका साफ तौर से कहना है कि बुजुर्गों का आशीर्वाद मिला तो इंशाअल्लाह हैट्रिक जरूर लगेगी। अपने सहयोगी विनोद चौधरी के साथ मैं Mohammad Azeem, News World India, Haridwar, Kaliyar.